दोस्तो लॉरेंज बिश्णुई हमारे देश का वो मशूर गैंग्स्टर है जो भारत की वांटेड लिस्ट में से टॉप 10 में से एक आता है जिहा दोस्तो जिसके खिलाप मडर और एक्स्टॉर्शन जैसे कई सारे इलजाम उसके सिर के उपर है और वो अभी भी दिली के मंग पॉली जैल में बंद है लेकिन जिस तरीके से उसके जो इंटरनल कनेक्शन से जो उसकी पावर है और जो उसने समय समय पर लोगों को यह दिखाने की कोशिश की है कि वो जैल में बैटकर भी आपनी गैंग चला सकता है जी हाँ दोस्तो जैल में बैटकर फिर चाहे वो इसी मीडिया को इंटर्विव देना हो यह सब कुछ उसने जेल में बैटकर यह कड़के दिखाया है तो उसके बाद फेजबुक पर एक फोच्ट आती है कि इस हत्याकांड की जिम्मेवारी लॉरेंस बिजणोई गैंग लेती है और फिर पूरी तरीके से हमारे तरीके से इस में एक डर का माहूल पैता हो जाता है कुछ इस तरीके की पावर है लॉरेंस बिजणोई के जैसे के ऐसी सेम घटना जब सिद्धू मुसे वाला को मार दिया था कुछ अग्यान शूटर द्वारा सिद्धू मुसे वाला जो एक बहुती मशूर सिंगर थे उनको मार दिय गया था और उसके बाद फेस्बुक पर एक पोस्ट आई कि इस मर्डर की जिमेवारी लॉरेंस बिजणोई गैंग लेता है और सिद्धू मुसे वाला जो कि एक खालिस्तानी सपोर्टर था जो कि भारत विरोधी काम करता था इसलिए उसे मार दिया गया ऐसा लॉरेंस बिजणोई और सिद्धू मुसे वाला के हत्याकांड के बारे में बताया जाता है कि किस तरीके से लॉरेंस बिजणोई गैंग ने सिद्धू मुसे वाला को सरे आम मार दिया कहने को तो लॉरेंस बिजणोई खुद को एक देश भक्त कहता है और जो लोग देश के खिलाप वो उसके दुश्मन है ऐसा वो मानता है जैसे कि पाकिस्तानी खालिस्तानी और जो कोई आतंकवादी संगटन जो भारत की खिलाब जाने की कुशिश करता है वो उनकी दुश्मन है ऐसा लौरेंस बिश्णोई ने मीडिया रिपोर्ट में कहा था लेकिन यहाँ पर हमारी NIA इ उस मॉव्मेंट को जो फंडिंग मिल रहे है उने जो पैसा वहाँ पर पहुचाया जा रहा है उनमें बहुत बढ़ा हाथ लौरेंस बिश्णोई का है यानि के खालिस्तानी मॉव्मेंट को लौरेंस बिश्णोई सपोर्ट करता है ऐसा NIA का मानना है अब यह पूरी कहानी क क्या है इसके बारे में आप हम जानेंगे लेकर उससे पहले हमारे चैनल स्टे अप्लेट को सब्सक्राइब कीजिए इससे हमारी थोड़ी सी हेल्प होगी और हम ऐसे न्यू कंटेंट आपकी लिए लाते रहेंगे दोस्तों सबसे पहले लौरेंज बिश्नुई और खाली स्टान के संब्सक्राइब को जानने से पहले हमें खाली स्टान है क्या इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है दरसल खालिस्तान एक बहुत पुरानी मुवमेंट है जो सिख कम्यूनिटी द्वारा चलाई जा रहे है हाला कि सभी सिख लोग इसका सपोर्ट नहीं करते है कुछ एक सिख कम्यूनिटी है जिनको बढ़काया जा रहा है और वो इस मुवमेंट को बढ़ाने का काम कर रहे है लेकिन खालिस्तान ये है क्या दरसल खालिस्तान एक ऐसी मांग है जहाँ पर वो चाहते हैं कि उनका अलग राज्य हो उन्हें पूरी तरीके से अटनोमी वहाँ पर दी जाए और उनका खुद का कॉंस्टिटूशन भी वहाँ पर हो आप यहाँ पर ये भारत से अलग होने की बात ने कर रहे है बलकि वो केवल एक अलग राज्य चाहते है चाहाँ पर उनको पूरी तरीके से अटनोमी दी जाए और उनका एक खुद का कॉंस्टिटूशन भी हो ऐसे एक मांग वो सालू से कर रहे है लेकिन हम सब को ये पता है कि ये मांग तो कभी पूरी नहीं होने वाली इसलिए ये खालिस्तानी संगटन हमेशा से प्रोटेस्ट कर रहे है और भारत के खिलाब आतंकवात को प्रोट कर रहे है लेकिन असली कहानी तब शुरू होती है जब हर्दीप सिंग निजजर जो कि खालिस्तान टाइगर फोर्स का चीप था उसे कैनेडा में गोली मार कर हत्या करती जाती है अब यहाँ पर होता यह है कि जैसे ही हर्दीप सिंग निजजर को मार दिया जाता है कैनेडा में बहुत बड़ी बड़ी प्रदर्शन होते है इंडिया के खिलाब बहुत बड़ी बड़ी नाजरे बाजी होती है इंडिया के खिलाब फिरोत परदर्शन किया जाता है और यहाँ पर इंडिया के खिलाब यह allegations लगाए जाते है कि हरदीप सिंग निजजर की मौत के पीछे इंडिया की खूपिया एजेंसी का हाथ है यहाँ तक ही नहीं कैनेडा के जो प्राइम मिनिस्टर है जेस्टिन टूडो उन्होंने तो सरयाम इंडिया पर यह allegations लगाए है कि हरदीप सिंग निजजर के मौत के पीछे इंडिया का हाथ है अब जैसे ही कैनेडा हमारे उपर यह बहुत बड़े-बड़े allegations लगाती है तो हमारे भारत देश का इसके उपर एक reply तो आना बनता है और वहाँ पर हमारे foreign minister एजे शंकर कैनेडा को एक reply देते हुए कहते हैं कि कैनेडा यह जो इंडिया पर allegations लगाय रही है यह बेपुनियात है अगर कैनेडा के पास इसकी खिलाब कोई भी सबुत है तो इसके उपर हम चर्चा करने के लिए तयार है लेकिन कैनेडा ऐसे बेपुनियात इलजाम इंडिया पर ना लगाए ऐसी साब साब स्टेटमेंट यहाँ पर S.J. शंकर कैनेडा को देते है लेकिन उसके बाद होता यह है कि एक और खालिस्तानी समर्तक को यहाँ पर गोली मार कर हत्या कर दी जाती है जिसका नाम था सुकदूल सिंग सिक्खा और उसके कुछी गंटों के बाद फिस्बूक पर एक और यहाँ पर मैसेज आ जाता है कि सुकदूल सिंग सिक्खा इस गैंग्ष्टर को कलारेज बिश्नोई गैंग ने मार दिया है और उस मैसेज में लिखा होता है कि सुकदूल सिंग सिक्खा को अपने पापों की सजा यहाँ पर मिल गई है और यह चेताओन ही दी जाती है कि लौरेंज बिश्नोई गैंग के एक दुश्मन जहाँ पर भी हो फिर चाहे हो भारत में हो या फिर किसी अन्यत देशों में ही वो छिपे हो उन्हें जीवीत नहीं छोड़ा जाएगा और जैसे ही यह इलजाम लौरेंज बिश्नोई गैंग अपने सर पर लेती है तब से यह पूरा बवाल और ज़्यादा बढ़ जाता है खालिस्तानी मुव्मेंट और ज्यादा तेज कैनेडा में होती हुई नजर आती है जिसके खिलाब कैनेडा के प्राइम मिनिस्टर जेस्टिन टूडो हमारे भारत देश के खिलाब कई ऐसे बड़े बड़े ऐलिगेशन से आपर लगाती है लेकिन यहाँ पर कुछ न्यूज चैनल यह कहते है कि लोरेंज बिश्नोई तो खालिस्तानी सपोर्टर नहीं है वो खालिस्तानीों को अपना दुश्मन मानता है और वो उन्हें ही मार रहा है तो वो हमारे देश के लिए एक अच्छे न्यूज है लेकिन यहाँ पर एनाय के एक बहुत बड़ी रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है जहाँ दोस्तों एनाय ने आप तक 53 लोकेशन्स और 6 स्टेट में गैंस्टर्स के नेक्सस को तोड़ने के कुशिश की है जहाँ पर वो गैंस्टर लिंक्स, स्मगलर्स, ड्रग डीलर्स, इनके उपर एनाय द्वारा एक बहुत बड़े रेड़ यहाँ पर करी जा रही है जो की लॉरेंस बिश्णुई, सुकदूल सिंग सुखा और अर्शदीब दल्ला इन लोगों के गैंस के यह जो लोग है इन पर ये नाय द्वारा रेड्स यहाँ पर करी जा रही है जहाँ पर सामनी ये निकल कर आ रहा है कि जो थाइलन, कैनेडा और इंडिया में जो खालिस्तान मुवमेट यहाँ पर हो रही है उसको बड़ावा यहाँ पर लॉरेंस बिश्णुई गैंग दे रही है ये सामनी निकल कर आ रहा है जो खालिस्तानी मुव्मेंट को जो फंडिंग यहाँ पर पहुचाई जा रही है वो इनी गैंक्स दोरा पहुचाई जा रही है और एक बहुत बड़ी न्यूट सामने निकल कर ये आ रही है कि पंजाब में जो नाबाज जेल ब्रेक अटेक हुआ था अब ये नाबाज जेल के उपर जब कुछ टेरिस्ट लोगों ने पोलिस का रूप लेकर जो नाबाज जेल की जो सेकूरिटी है उस पर हामला किया था और चार ऐसे गैंक्स्टर को वहाँ पर छुडवा लिया था अब ये जो नाबाज जेल ब्रेक अटेक हुआ था 2016 में पंजाब के अंदर इसका यहाँ पर एक चीज समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि यह जो गैंस्टर लोग है यह किसी के सगे नहीं होते यह किसी का विरोध या फिर सपोर्ट नहीं करते जो इनके खिलाब जाता है यह उनको मारने की कुशिश करते है बस और कुछ नहीं और यह ज्यादा तर एक वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारी चैनल स्टे अब्रेटेट को सब्स्राइब कीजिए